जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel supreme math by Rishi में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। जैसा कि आपको पता है, SSC MTS के आपके exam date डाली गई है और आपका एग्जाम MTS का मई में होना है। तो ठीक है, आपके पास एक महीना बचता है। तो MTS SSC 2023 के लिए ये हमारी तीसरी क्लास रहेगी। चलिए शुरू करते हैं। एक व्यक्ति 18 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से सवारी करता है, लेकिन प्रत्येक 7 किलोमीटर के बाद 5 मिनट वो रुकता है, तो 90 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा? इस क्वेश्चन को आसान करने का तरीका ये है, 7 किलोमीटर के बाद 5 मिनट रुकता है, इसको भूल जाओ थोड़ी देर के लिए। 18 किलोमीटर की स्पीड से वो 90 किलोमीटर को कितनी देर में तय कर लेगा? अगर वो नॉन स्टॉप चलता तो 18 किलोमीटर की प्रति घंटा की स्पीड से 5 घंटे में वो तय कर लेता, अगर वो बिना रुके चलता तो। अब क्या करता है, वो 7 किलोमीटर जाने के बाद 5 मिनट रुक जाता है। तो यहां पर ये देख लेना, 90 किलोमीटर की दूरी तय करने में वो कितनी बार रुकेगा। तो 90 किलोमीटर की दूरी तय करने में 7 से डिवाइड करके देख लेना, तो ये आ जाएगा 12 बार। 12 बार वो रुकता है। तो एक बार रुकने में 5 मिनट का समय लेता है, तो 12 मिनट रुकने में कितना समय लेगा? 60 मिनट का। यानी कि हम इसे कह सकते हैं 1 घंटा और लगेगा। तो यहाँ पर 5 घंटे थे, इसमें 1 घंटा और जोड़ देंगे तो टोटल समय उसे कितना लग जाएगा? 6 घंटे। अगर वो 7 किलोमीटर के बाद 5 मिनट रुकता है तो वो 6 घंटे में तय करेगा उस दूरी। ये क्वेश्चन देखो, 867 प्लस 289, इस क्वेश्चन की जो फॉर्म दे रखी है यहाँ पर इसको ए मान लेते हैं, ए, इसको बी, ये ए और ये बी, ए बी। अब ये क्या फार्मूला बन गया? ए प्लस बी का whole square minus A minus B का whole square upon A B. अगर आप इस फार्मूले को खोलोगे तो आपको क्या प्राप्त होगा? 4ab और नीचे क्या गिवन है? ए और बी। इस क्वेश्चन को करने की शॉर्ट ट्रिक है ये आंसर आ जाएगा सीधा क्या? 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यदि a बटा बी 3/4, b बटा सी क्या है 4/5 और सी डी कितना 5/6 है, तो a और d का रेशियो हमने बताना है। तो इसको कैसे ज्ञात करेंगे देखो, तो a ratio B, B C और सी डी ऐसे लिख लेंगे। A और b का रेशियो कितना है 3:4, बी सी का कितना है 4 5, सी डी का 5 और ये आ जाएगा 6। बताना क्या है, ए और डी का रेशियो बताना है। इससे ये कैंसिल आउट होते हो तो कर देना, तो आ जाएगा 3:6, काटेंगे तो 1:2 आंसर हो जाएगा।
यदि ए का 2/3%, ए का मतलब होता है मल्टीप्लाई, 2/3% बी के 50% को क्या लिख सकते हैं, बटे में 100 करके यहाँ पर 1/50 एकम 50, 50 दूनी 100, तो 1/2 इसके बराबर है सी के 0.8 को यहाँ पर बटे 10 कर लेना, तो काटेंगे तो 2 चौका 8, 2 5 10, इसको लिख सकते हैं 4/5। तो यहां से A ratio B ratio C क्या हो जाएगा, इसको उल्टा कर देना 3/2, इसको उल्टा कर देना रेशियो का 2 1, और इसको उल्टा कर देना 5, और ये हो जाएगा 4। एलसीएम आ जाएगा कितना, 4, एलसीएम ले लेना 4, तो 2 दूनी 4, ये हो जाएगा 6, ये हो जाएगा 4 दूनी 8, और ये हो जाएगा 5। तो आंसर क्या आ जाएगा, 6:8:5, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चारों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि एक भिन्न के अंश को 200% बढ़ा दिया जाए और हर को 350% बढ़ा दिया जाए तो जो परिणामी भिन्न प्राप्त होती है ना बढ़ाने के बाद वो 5/12 है, तो मूल भिन्न बतानी है। इस क्वेश्चन को देखो ट्रिक से करेंगे। 5/12 प्राप्त होती है, 200% किसको बढ़ाया है, अंश को बढ़ाया है। अंश में क्या की है, 200% की वृद्धि की है, तो हम हर को बढ़ा देंगे 200%। तो 200% बढ़ाने का मतलब है सीधा ये कितना हो जाएगा 300, 100 में बढ़ा दिया तो ये हो जाएगा 300। और यहाँ पर हर में 350% की वृद्धि की है तो हम अंश को बढ़ा देंगे 350%, यानी कि कितना 100 में बढ़ा दें, 100 में जोड़ देंगे 350 तो हो जाएगा 450। बस ये करना है काम, इससे आपकी डायरेक्ट मूल भिन्न आ जाएगी, आंसर आ जाएगा। काटेंगे तो ये आ जाएगा 5 नीमा 45, 5 6 30, और 3 से काटेंगे तो 3 दूनी 6, 3 3 9, 3 से काट देना 3 चौके 12, तो आंसर आ जाएगा 5/8। तो जो मूल भिन्न थी वो कितनी थी, 5/8, ये आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को देखो, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के 3 साल का अंतर गिवन है 93, तो बताना है कि दर 10% हो तो मूलधन क्या होगा। 3 साल का डिफरेंस दे देगा, मूलधन पूछ लेगा, या फिर आपको 2 साल का अंतर दे देगा, इससे ज्यादा का अंतर नहीं देगा, वो 2 या 3 साल का ही पूछेगा। तो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो 10% है, तो 10% को हम फ्रैक्शन में लिख लेंगे 1/10, और इसको आसान करने के लिए क्या करेंगे, 10 को हम मान लेते हैं मूलधन, समय कितना है 3 साल का, तो 10 की पावर 3 कर देना तो कितना हो जाएगा 1। अब यहाँ से ट्री मेथड आप अप्लाई कर सकते हो, तो 1/10 करेंगे तो ये आ जाएगा 100, फिर 100, फिर 100। कंपाउंड इंटरेस्ट प्ले लिस्ट में कंप्लीट करवा रखा है, वो देख लेना। तो यहाँ से करेंगे 1/10, फिर ये आ जाएगा 10 10 10, और ये ब्याज पर भी ब्याज 1।
तो ये होता है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस 3 साल का, 10, 10 20 और 10 30 और 1 31। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना है 93, 3 गुना है तो इसको 3 गुना कर देना, आंसर आ जाएगा 3000 रुपये। प्रिंसिपल क्या था, मूलधन 3000 रुपये। ये इसका सॉल्यूशन। 22 पुरुष एक काम को 16 दिन में करते हैं, 32 पुरुष ये काम कितने दिनों में करेंगे? ये आपको फार्मूला याद होगा। देखो 22 पुरुष, यहां लिख लेना, 22 पुरुष किसी काम को 16 दिनों में करते हैं, काम मान लीजिए 1 है, तो 32 पुरुष उसी काम को कितने दिनों में करेंगे, ये वाला। तो यहां से काट देना, 16 दूनी 32, 2 से काटेंगे तो ये जाएगा 11, तो कितने दिनों में करेंगे, 11 दिनों में, ये आंसर हो जाएगा। इसका सॉल्यूशन ये रहा। एक विद्यार्थी ने किसी संख्या को 5/3 से गुणा करने की बजाय 3/5 से गुणा कर दिया तो उत्तर में कितने परसेंट का डिफरेंस आएगा? देखो आसान तरीका करने का ये है, 5/3 से गुणा करना था लेकिन गुणा उसने कर दिया 3/5 से, तो जो ये नीचे वाली संख्या है ना, हर है जो डिनोमिनेटर है, इसको क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो संख्या आ जाएगी 15। हम मान लेते संख्या 15 थी, तो 15 का अगर 5/3 से गुणा करते तो कितना आता, 25 आ जाना चाहिए था। यहां से 15 को 5/3 से गुणा करते तो 3 से कट जाता, 3 5 15, तो 25 आता। लेकिन क्या किया है, 15 को 3/5 से गुणा कर दिया तो अब आंसर कितना आ गया, 9। कितना कम आया है, 16। 16 कम आया है, आना कितना चाहिए था, 25। तो कितने परसेंट है, तो सॉरी ये देखो 5/3 से गुणा करना था तो संख्या है 15, तो 5/3 से 3 5 15 25 आना चाहिए था, लेकिन उसने क्या कर दिया, 3/5 से गुणा कर दिया, तो 3/5 से करेंगे तो 5 3 15 ही आ गया 9, तो इनका डिफरेंस कितना आ जाएगा, 16 का डिफरेंस आ जाएगा, यानी कि 16 उत्तर कम आया है। कितना आना चाहिए था, 25, 25 पर, तो गुणा में 100 ऐसे करेंगे, 25 चौका 100 और 16 चौका 64%। जो उत्तर में जो त्रुटि होगी वो कितनी हो जाएगी, 64% की। आंसर 25 आना चाहिए था लेकिन आया कितना, 9, 16 कम आया है 25 से, ऐसे लिखना पड़ेगा। ये आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, कंप्लीट हो गए हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।